सो देखिए आपको इस तरह से राउंड राउंड कर Loose powder भी आपको प्रोडक्ट पर मेंशन मिल सकता है, ठीक है, बट वो इसी तरह का आता है जिस तरह से बिखरा हुआ है ना, I think. Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? सो जैसा कि आज का टॉपिक तो आपने देख ही लिया है, आज का टॉपिक है टाइप्स ऑफ मेकअप पाउडर्स, क्योंकि हमारा फाउंडेशन का टॉपिक कंप्लीट हो चुका है जिसमें कि हमने सभी फाउंडेशंस के बारे में बात की है एंड हमको कौन से स्किन पर कौन सा यूज़ करना है। मैंने आपको फाउंडेशन के टाइप्स भी बताए हैं कि आपको कौन से स्किन टाइप के अकॉर्डिंग किस टाइप का फाउंडेशन लेना चाहिए। सो अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो देख लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव क्लासेस हैं, बहुत ज़्यादा आपको उससे सीखने को मिलेगा। एंड आज का हमारा टॉपिक जो है वो है कि मेकअप पाउडर्स कितने टाइप्स के होते हैं। लेकिन उससे पहले देखिए गाइस, ये जानना हमको ज़रूरी है कि मेकअप पाउडर्स होते क्या है, हम इनको क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि जब तक हमको ये पता नहीं होगा कि हम मेकअप पाउडर्स क्यों यूज़, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
करना भी करते
सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो देखिए, सबसे पहले मेकअप पाउडर्स हम यूज़ करते हैं हमारे मेकअप को सेट करने के लिए। जैसा कि आपने देखा होगा, आपको मार्केट में बहुत टाइप्स के मेकअप पाउडर देखने को मिलेंगे और आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी होते होंगे कि ये मिनरल पाउडर है, सेटिंग पाउडर है और compact पाउडर है, Loose powder है, translucent powder है, और भी इसमें डिफरेंट डिफरेंट नेम दे दिए जाते हैं, जैसे कि tone correcting powder. So different different types के होते हैं ना, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट होता है, लेकिन हम कंफ्यूजन को दूर करेंगे।
होते।
लेकिन सबसे पहले हम ये जानेंगे हम यूज़ क्यों करते हैं makeup powders. तो मेकअप पाउडर्स यूज़ हम करते हैं हमारे मेकअप का, जो भी आपने देखा होगा काफ़ी टाइम्स हम फाउंडेशन लगा लेते हैं, लेकिन आपका मेकअप अगर आप मेकअप पाउडर से उसको सेट नहीं करते हैं तो मेकअप थोड़ी देर में आपका मेल्ट होने लगेगा। तो जो भी ऑयल होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हम यूज़ करते हैं मेकअप पाउडर्स। हमारे जो मेकअप है उसको थोड़ा सा स्मूथ बना देता है। और जैसे कई बार आपने देखा होगा ना, काफ़ी ज़्यादा ऑयली ऑयली चिकना चिकना सा लुक आपको मेकअप करने के बाद में नज़र आता है। तो मैट फिनिश लुक के लिए हम यूज़ करते हैं Compact पाउडर, ठीक है, मैट फिनिश लुक के लिए। जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा, स्वेट होगा, उसको कंट्रोल करेगा, आपके मेकअप को लॉक कर देगा, मेकअप को लॉक कर देगा, ठीक है, जिससे कि आपने जो भी फाउंडेशन वगैरह यूज़ किया है वो आपका मेल्ट नहीं होगा, आपके मेकअप में क्रीजेज नहीं बनेगी। काफ़ी टाइम्स आपने देखा होगा आईज एरिया पर आप यूज़ करते हैं फाउंडेशन, उसके बाद में आपने उसको ब्लेंड कर दिया, लेकिन जब तक आपने उसको सेट नहीं किया तो आपके यहाँ पर क्रीजेज बन जाएगी। यहाँ पर आपके फाउंडेशन है ना, ये जो लाइंस होती हैं इनमें बैठ जाता है, तो उसको भी ये लॉक कर देता है। जो इसीलिए हम बोलते हैं आपको कि जब भी आप फाउंडेशन अप्लाई करते हैं उसके बाद में जब आप compact पाउडर अप्लाई करते हैं तो पहले जो लाइंस में फाउंडेशन बैठ गया है उसको ब्लेंड करो और then उसके बाद आप साथ के साथ उसको लॉक कर दो, तो उसके बाद में जो आपके फाउंडेशन से जो क्रीजेस बन जाती है वो नहीं बनेगी।
तो देखिए कितना ज़्यादा यूज़फुल है कॉम्पैक्ट पाउडर और Loose powder, translucent powder, सभी का अलग अलग रोल है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। Then next हमको यूज़ आता है बेकिंग करने के लिए, ठीक है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी बेकिंग हम कौन से स्किन पर यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं सिर्फ कि इनका यूज़ क्या है। सो बेकिंग करने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज ये तो आपको समझ गया होगा कि हम मेकअप पाउडर्स जो होते हैं, लाइक वो कॉम्पैक्ट पाउडर हो, Loose powder हो, ट्रांसलूसेंट पाउडर हो, HD powder हो, हम क्यों यूज़ करते हैं हमारे मेकअप को सेट करने के लिए। देखिए ये आपको सबसे बड़ा ये चीज़ समझ लेना है मेनली कि मेकअप को सेट करने के लिए, मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं मेकअप पाउडर्स, ठीक है। तो ये आप नोट कर लीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा काम आने वाला है आपके मेकअप कैरियर में। सो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए कि हम मेकअप पाउडर्स क्यों यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि मेकअप पाउडर्स जो होते हैं वो कितने टाइप्स के हमको मार्केट में मिलते हैं और उनको हमें किस तरीके से यूज़ करना होता है। गाइज मैं यहाँ पर आपको सब कुछ बताऊंगी कि आपको कौन से मेकअप पाउडर्स किस तरीके से यूज़ करना है, अंडरटोन के अकॉर्डिंग कौन सा यूज़ करना चाहिए, सब कुछ हम डिटेल में देखेंगे। सो गाइज अभी हम यहाँ पर देखेंगे types of face powder. So सबसे पहला जो मोस्ट कॉमनली जो यूज़ किया जाता है, सबसे कॉमनली सभी लोग यूज़ करते हैं, आप सेल्फ के लिए देख लीजिए या फिर आप प्रोफेशनली देख लीजिए, प्रेस्ड पाउडर का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। प्रेस्ड पाउडर मीन्स देखिए जिसमें compact आता है और उसको हम इस तरह से प्रेस करते हुए यूज़ करते हैं। ये देखिए ये इस तरह से इसमें पफ आता है एंड ये जो compact आता है इसको हम इस तरह से प्रेस करते हुए यूज़ करते हैं। तो ये होते हैं प्रेस्ड पाउडर, ठीक है। सो प्रेस्ड पाउडर सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला, हाँ, एक compact पाउडर भी बोल सकते हैं आप इसको। सो ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। सो देखिए यहाँ पर ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में आते हैं। ये देखिए पाउडर compact, ये 2 in 1, इसमें देखिए 2 टाइप्स, दो हैं, हमको इसमें दो मिलते हैं। तो ये बिल्कुल मैट प्रेस्ड पाउडर है एंड ये थोड़ा सा देखिए शाइनी है, आपको भी इसमें शाइन नज़र आ रही होगी। तो ये थोड़ा सा शाइनी है एंड ये थोड़ा सा मैट इफेक्ट देता है। ये देखिए मैं आपको इसको दिखा देती हूँ। सो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के pressed powder and matte powders आते हैं। अब आपको इसमें देखना है, देखिए जैसे इसका पिगमेंट बहुत फाइन है एंड यहाँ पर अगर इसके पिगमेंट को हम देखेंगे तो इसका पिगमेंट थोड़ा सा थिक है, थोड़ा सा फाइन नहीं है उतना जितना कि ये है। तो ये चीज़ें आपको देख कर लेनी है। और ये देखिए ये थोड़ा सा शाइनी है, इसमें आपको थोड़ी सी शाइन नज़र आएगी, तो ये थोड़ा सा शाइनी है। तो प्रेस्ड पाउडर में इस तरह बहुत सारी फॉर्म्स आती है, जैसे ये रेडिएंट मैट compact, ठीक है, जो कि मैंने आपको अभी दिखाया है। ये है मैबलिन फिटमी का, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये बहुत डिफरेंट टाइप के स्किन टोन्स में आता है। देखिए ये थोड़ा डार्क स्किन टोन है, इसमें आपको मीडियम भी मिलेगा, लाइट भी मिलेगा। तो आप अपने स्किन टोन के हिसाब से इसको सेलेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं एंड अपने स्किन टोन के हिसाब से आप इसको बाय भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए यही प्रेस पाउडर थोड़ा सा लाइट स्किन टोन में है, अभी मैंने थोड़ा सा डार्क दिखाया था, अब देखिए ये थोड़ा लाइट है, तो फेयर स्किन टोन है अगर तो आप ये वाला यूज़ करेंगे, और अगर आपका डार्क स्किन टोन है तो आप ये वाला शेड यूज़ करेंगे, ठीक है। तो प्रेस पाउडर में आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स मिलेंगे एंड डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आप अपने स्किन टोन के हिसाब से यूज़ करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये भी एक है मेरे पास, इसका स्किन टोन भी लाइट है, ठीक है। सो इस तरह से आपको अपने स्किन टोन का, सेम स्किन टोन का आपको लेना है, जो आपका स्किन टोन हो। अगर आप क्लाइंट के लिए भी यूज़ करना चाहते हैं तो आपको अपने पास में इसका फेयर, मीडियम और डार्क ऐसे करके 3-4 स्किन टोन्स रखने पड़ेंगे और उसी के अकॉर्डिंग आप यूज़ करेंगे तो आपके मेकअप का लुक अच्छा होगा। रीज़न क्या होता है, अगर आप इसमें एक रखते हैं, मान लो आपके क्लाइंट का कलर फेयर है, उस पर अगर आपने पहले आपने फेयर फाउंडेशन यूज़ किया और उसके ऊपर अगर आपने डार्क Compact लगा दिया तो आपके जो फाउंडेशन का कलर है ये उसको चेंज कर देगा। तो इसलिए आपको हमेशा अपने स्किन टोन से मैच करता हुआ ही Compact यूज़ करना है, ये आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। काफ़ी टाइम से गलती होती है और फिर हम सोचते रह जाते हैं कि हमसे ऐसी क्या मिस्टेक हुई है, हमने राइट फाउंडेशन का टोन यूज़ किया था, अंडर टोन सही सेलेक्ट किया था, बट मिस्टेक कहाँ कर दी। गाइस हर छोटी छोटी चीज़ में हमको ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। तो I think ये आपको समझ में आ गया होगा कि प्रेस्ड पाउडर आप किस तरह से सेलेक्ट करेंगे और प्रेस्ड पाउडर कौन से होते हैं। अगर मैट लिखा हुआ है तो आपको ऑयली स्किन पर यूज़ करना है, थोड़ा रेडिएंट है तो इस टाइप से आप ड्राई स्किन पर यूज़ कर सकते हैं। बाकी आपको थोड़ा सा ये स्किन टाइप के अनुसार देखकर यूज़ करना है। ये थोड़ा सा देखिए, ये थोड़ा सा प्रेस्ड आते हैं और थोड़ा सा इनमें मॉइस्चर होता है, तो आप इनको ड्राई स्किन पर यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इनमें थोड़ा मॉइस्चर है तो हमारी स्किन को ये ज़्यादा केकी या पैची नहीं बनाएंगे, ठीक है। सो यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि प्रेस्ड पाउडर कैसे होते हैं, हमें किस स्किन टोन के अकॉर्डिंग इनको लेना चाहिए। नेक्स्ट जो आते हैं वो आते हैं HD setting powder, ठीक है। HD setting powder guys, ये सब आपको ना नाम मेंशन मिलेगा अपने प्रोडक्ट पे, तो वो आपको देखना है और उसके बाद में आपको लेना है। सो HD setting powder क्या होता है, ये वाइट कलर में आता है, ठीक है, वाइट कलर में आता है। अब आपको उसको translucent powder नहीं समझना है, ये HD setting powder जो कि ये भी कैमरा फ्रेंडली होते हैं। हम इनको कैमराज के लिए, क्योंकि हमारे जो भी छोटी मोटी जो मिस्टेक्स होती है उसको इवन आउट करके और हमारी फ़ोटोज़ को अच्छी बना देते हैं, ठीक है। सो HD, जैसे कि मैंने आपको बताया था HD makeup, तो उसी के लिए हम HD makeup में HD setting powders हम यूज़ करते हैं।
फोम आता है।
ये देखिए, ये देखिए, ये बिल्कुल इसको हम थोड़ा सा इस तरह से जो स्पंज आते हैं उसकी हेल्प से यूज़ करेंगे। तो ये बिल्कुल वाइट कलर में है, लेकिन काफ़ी टाइम्स क्या होता है, मुझे बहुत ज़्यादा जल्दी होती है, ज़्यादा ब्राइट्स होती हैं, तो मैं compact की हेल्प से ही, ये जो ब्यूटी ब्लेंडर है इसी की हेल्प से ले लेती हूँ। तो थोड़ा सा फाउंडेशन का कलर इस पर आ गया है, बट कोई ना, आपको देखना है बिल्कुल वाइट कलर में ही आता है, ठीक है, अंदर आपको कलर नज़र आ रहा होगा। सो इसको भी आपको इस तरह से यूज़ करना होता है। ये HD होते हैं, सो काफ़ी ईजीली आपकी स्किन पर सेट हो जाते हैं और काफ़ी अच्छा लुक आपको ये देते हैं।
जाता है
हमारा guys translucent powder, translucent powder, ये आप नोट कर लीजिए, आपको नोट्स भी बनाने हैं, ठीक है, क्योंकि नोट्स भी बहुत ज़्यादा काम आते हैं। तो ट्रांसल्यूसेंट पाउडर कौन से होते हैं? ट्रांसल्यूसेंट पाउडर होते हैं ये बिल्कुल लूज फॉर्म में होते हैं, ये कलरलेस होते हैं, इनका कोई कलर नहीं होता है। मैं भी आपको दिखा देती हूँ। ये होते हैं कलरलेस, इनमें कोई कलर नहीं होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए, I think आपको विजिबल हो रहा होगा, ये देखिए, ये बिल्कुल इसमें कोई कलर नहीं है और इतना फाइन, इतना स्मूथ है, बहुत ही फाइन है, बहुत ही वेलवेटी फिनिश ये आपको देगा। सो ट्रांसल्यूसेंट पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हैं और ऑल स्किन टोन्स पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अपना कोई भी कलर नहीं छोड़ता है, कोई भी वाइट कास्ट नहीं छोड़ता है।
तो ट्रांसलेशन
ट्रांसल्यूसेंट पाउडर भी आते हैं जो कि वाइट कलर में आते हैं एंड कलरलेस। हमारे पास है वो है Banana Powder, Banana Powder, ठीक है, ये येलो कलर में आता है।
पाउडर आते
यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ, ये है फॉरएवर 52 का Banana Powder एंड ये आता है देखिए येलो कलर में, ये देखिए येलो कलर, ठीक है। सो देखिए, अगर आप आपके फेस पर पिंक इफेक्ट ज़्यादा है, उसको कम करना चाहते हैं, then आप Banana Powder यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको अपने मेकअप को सेट करना है, ऑयल को काफ़ी अच्छे से कंट्रोल करेगा और आपके मेकअप को काफ़ी अच्छा लुक देगा। आपकी जो भी फेस पर अनइवन स्किन टोन है उसको ये इवन लुक करेगा। सो वार्म अंडरटोन पर आप Banana Powder यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा जाएगा, ठीक है। और पिंक अगर आपको कम करना है, आपको लग रहा है कि आपके फेस पर पिंक टोन ज़्यादा दिख रहा है, then आप Banana Powder यूज़ कर सकते हैं। ये लूज फॉर्म में आता है एंड येलो कलर में आता है।
ठीक है,
नेक्स्ट जो आता है वो आता है गाइज Loose powder, ठीक है।
Loose powder जैसा कि नाम से पता चल रहा है, इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो ढीले होते हैं, मतलब कि लूज होते हैं। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये बनाना जो पाउडर होते हैं, बनाना Loose powder भी हो सकते हैं एंड सिंगल Loose powder भी आपको प्रोडक्ट पर मेंशन मिल सकता है, ठीक है। बट वो इसी तरह का आता है, जिस तरह से बिखरा हुआ है ना, इसी तरह का आता है। सो इससे भी आप क्या करेंगे, अपने मेकअप को सेट कर सकते हैं, आप बेकिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपका मेकअप पर बहुत ज़्यादा ऑयल आता है तो उस ऑयल को कंट्रोल करने के लिए, स्वेटिंग को कंट्रोल करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं।
आपको
मैट फिनिश लुक पसंद है तो आप लूज़ पाउडर्स यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये सेलेक्ट आपको करना है कि आप किस स्किन टाइप पर काम कर रहे हैं और आपको किस तरह से कौन सा पाउडर आपको यूज़ करना है। बाकी और मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ये चीज़ भी बहुत अच्छे से क्लियर कर दूंगी, क्योंकि अभी ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। सो हम स्किन टाइप के लिए आपको अलग से एक वीडियो बना देंगे पर्टिकुलर, जिसमें कि हम स्किन टाइप के हिसाब से आपको बताएंगे कि कौन सा पाउडर आपको कौन से स्किन टाइप पर यूज़ करना चाहिए। सो वो आपको ईजी हो जाएगा। अब देखिए गाइज, और भी मार्केट में बहुत तरह के आते हैं, लाइक मिनरल पाउडर्स आते हैं, आप ये भी राइट कर सकते हैं। मिनरल पाउडर्स आते हैं, तो बहुत तरह के आपको स्किन टोन्स मिलेंगे।
तो ये
सो आप अपने स्किन टोन के हिसाब से, मतलब जो आपके स्किन का कलर है उसके हिसाब से आप मिनरल पाउडर सेलेक्ट करेंगे। ये यूज़ करने से क्या हुआ, आपकी स्किन पर कोई भी तरह की जलन नहीं होगी। सेंसिटिव स्किन पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, धूप में भी आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं। सो मिनरल पाउडर काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। सो गाइज I hope ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको कुछ किट्स में दिखाती हूँ। सो देखिए इस टाइप की जो किट्स आती हैं, जैसे NYX की कॉन्टोर किट है, ठीक है। अब इसमें भी मुझे कुछ शेड यहाँ पर मिलते हैं, इनको भी मैं यूज़ कर सकती हूँ। देखिए येलो टोन का है, you can see, है ना, ये पिंक टोन का है। एंड यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये थोड़ा सा हाईलाइटर फॉर्म में है, बट आप चाहते हैं थोड़ा सा आपको बहुत ही रेडिएंट सा लुक मिले तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि इसके पार्टिकल्स बहुत फाइन हैं, थोड़ी सी शाइन है, जो कि मैंने आपको बताया था। ये वाला Compact मैंने आपको बताया था जिसमें कि काफ़ी शाइन थी, बिल्कुल इसी की तरह, ठीक है। इसमें थोड़े जो पार्टिकल्स है शाइन के वो थोड़े से थिक हैं एंड इसमें जो है वो काफ़ी थिन है। सो आप यूज़ कर सकते नहीं होना है।
कंफ्यूज नहीं।
सो उसके लिए भी मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ। ये है एले गर्ल का pro face HD definition matte pressed powder. So ये मैट लुक देगा आपको, HD powder है, हाई डेफिनेशन पाउडर है और ये तो ख़त्म हो चुका है, लेकिन मैं आपको दिखा देती हूँ, I think आपको समझ में आ जाएगा। सो इसमें भी नंबर्स आते हैं, फेयर टोन के लिए हैं एंड आपको इसमें और भी स्किन टोन्स मिलेंगे। सो आपको जैसा स्किन टोन चाहिए वैसा आप ले सकते हैं। देखिए फेयर टोन के लिए है। Now guys देखिए मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि ये जो Compact पाउडर्स हम यूज़ करते हैं, इनको यूज़ करने के लिए हमें किस टाइप के ब्रशेस का यूज़ करना चाहिए। तो जो Compact पाउडर हम यूज़ करते हैं उसके लिए हमें इस फ्लफी ब्रशेज आती हैं और ये बिल्कुल जो हमारे मैंने आपको बताया है पहले वीडियोज़ में, कि जो ये ओरिजिनल हेयर से बनी हुई ब्रशेज़ आती है वो बहुत अच्छे से हमारे जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं उनको अच्छे से पिक करती है और इजीली हम उसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ। सो देखिए आपको इस तरह से राउंड राउंड करके, और देखिए कितना प्रोडक्ट आपके पास ब्रश में आ गया है। I think दिख रहा होगा आपको, ठीक है। सो इस टाइप की ब्रशेज़ आपको पाउडर के लिए यूज़ करनी है और इस तरह से बस हमको एप्लीकेशन करनी होती है, ठीक है। इस तरह से स्वाइप मोशन में एंड इस तरह से डैब डैब करते हुए। ओके, सो I hope आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन से स्किन टाइप के हिसाब से हमको इनको प्रोडक्ट को सेलेक्ट करना है, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।